नमस्कार दोस्तों शिवानी टुटोरियल्स में आप सबका स्वागत है आज मैं आपको बताऊंगी फुल हैंड के लिए एक खुबसूरत और स्टाइलिश महंदी डिजाइन सबसे पहले अपनी कलाई पर आड़ी लाइने लगा लें अब इस पर छोटी छोटी पतियां बनाए और बीच में एक गोला कार डिजाइन दे कर उसके दोनों और बड़ी बड़ी पतियां बनाए इन पतियों के अंदर बार्डर भी दें बीच में बचे हुए स्पेस पे मैं मोर की आकार की शेप दे रही हूँ और इसे भरने के लिए टेड़ी, सीधी और चौकौर लाइनों का इस्तिमाल करें अब इसी तरह बचे हुए हिस्से पर भी मैं मोर की आकार की एक शेप दे रही हूँ इसे भी आड़ी, सीधी और गोल लाइनों के साथ सजाएं इसी तरीके से इस डिजाइन को फॉलो करें और छोटे छोटे गोले बना कर उसकी चारो और पत्तियों से इसे सजाएं कलाई पर डिजाइन बन चुका है अब बढ़ते हैं अपने हाथ की हथेली की तरफ तो हाथ की हथेली के दोनों तरफ मोर की पत्तियों का शेप दिया है मैंने और इसे पूरे मोर की लुक देने के लिए मैं इस पर उपर की तरफ मोर की कलगी भी बनाऊंगी यह देखिए इस तरीके से मोर की कलगी बनने पर यह कितना सुन्दर लग रहा है बीच के हिस्से में मैंने एक पत्ति का डिजाइन बनाया है क्छिए बनाय है दोनों तरफ की मोर की आकार की पत्तियों को महंदी से भर ले और इसी तरह बीच में पत्ति के आकार को भी पत्तियों की सीधी और आड़ी लाइनों के साथ एक खुबसूरत लुक दें इसकार के स कि बाल आड़ित है। झाल झाल इसी डिजाइन को हम दुबारा दोहराएंगे और इसी डिजाइन को सेम टु सेम आप बीच वाली उंगली और अंगूठे के साथ वाली उंगली पर भी बनाएं ध्यान रहें कि ये डिजाइन बेहत स्टाइलिश है इसलिए इसे अलग दिखाने के लिए मैं ये डिजाइन सिर्फ बीच वाली उंगली और अंगूठे के साथ वाली उंगली पर ही बना रही हूँ तो ये देखिए फ्रेंड्स अब ये हमारा डिजाइन कंप्लीट होने वाला है आप चाहें तो इसके टिप्स भर सकती हैं या फिर मैं इसे यूँ ही एक स्टाइलिश अंदाज में ड्रॉ कर रही हूँ उम्मीद है आपको ये डिजाइन बेहत पसंद आएगा इसी किसी भी पार्टी या फंक्शन में जरूर बनाएं तो देखिए हर कोई आप से इस महंदी के बारे में जरूर पूछेगा इस वीडियो को लाइक करें शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिलकुल मत भूलें